आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello दोस्तों, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, which is a characteristic of a catalyst. तो यहाँ पर बोला गया है कि हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, उनमें से कैटलिस्ट की कैरेक्टरिस्टिक कौन सी है। ठीक है, तो देखिए क्या क्या ऑप्शंस दे रखे हैं। It change the equilibrium point, it initiates the reaction, it alters the rate of reaction और it increase the average kinetic energy of the molecule. तो गाइस हमें पता होना चाहिए कि कैटलिस्ट का क्या काम होता है। कैटलिस्ट होता है कोई भी रिएक्शन हो रही है, मान लो ये रिएक्टेंट्स जो है वो बी प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, ओके, तो उनको वो कन्वर्ट होने का जो उनका कन्वर्जन है उसको वो इजी कर देता है। कैसे करता है? By fasten their rate, it fastens the rate of reaction. Okay, कैसे करता है? By lowering the activation energy, lowering the activation energy. क्या होती है एक्टिवेशन एनर्जी? रिएक्टेंट्स को अचीव करनी होती है वो एनर्जी जिसको क्रॉस करने के बाद वो प्रोडक्ट्स में चेंज हो जाते हैं। मतलब अगर हम इसको डायग्राम से समझे थोड़ा सा तो ये कुछ उस टाइप से बनेगा। देखिए यहाँ पर हमारी पोटेंशियल एनर्जी है मान लो, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, जो रिएक्शन है उसका कोऑर्डिनेट हम कह सकते हैं, ये रिएक्शन का कोऑर्डिनेट है एक्स एक्सिस वाला। अब इसके अंदर अगर हम इनका ग्राफ बनाएं तो क्या बनता है, देखो शुरू में क्या है, रिएक्टेंट्स है, ठीक है, उसकी कोई एनर्जी लेवल होगी, मान लो ये पोटेंशियल एनर्जी जो है इस यहाँ पर रिएक्टेंट्स की फिलहाल की जो पोटेंशियल एनर्जी है उतनी है, ओके। अब जब कैटलिस्ट अभी हम यूज नहीं कर रहे मान लो, तो हमारी जो रिएक्शन थी वो कुछ इस टाइप से बन रही थी और यहाँ आकर हमारे प्रोडक्ट्स बन गए। मतलब ये देखो ये कुछ गैप है, ये क्या गैप है, ये रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की पोटेंशियल एनर्जी का गैप है जिसको हम डेल्टा ई बोल रहे हैं, ओके। मतलब रिएक्टेंट्स की एनर्जी प्रोडक्ट से ज़्यादा होती है, फिर भी इसको चेंज होने के लिए कभी-कभी कैटलिस्ट की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि इनको एक्टिवेट होना ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर तो क्या थी, हम अगर कैटलिस्ट नहीं यूज कर रहे थे तो इसको एक्टिवेट होने के लिए इस एनर्जी तक पहुंचना पड़ रहा था, तब जाकर ही वो कन्वर्ट हो रहा था। मतलब अगर रिएक्टेंट्स की एनर्जी दिस मच अमाउंट से ऊपर चली गई तो वो क्या हो गए, प्रोडक्ट्स में चेंज हो गए। एंड अगर हम मान लो ये एनर्जी लेवल जो है वो अचीव नहीं कर पा रहे हमारे रिएक्टेंट्स, ठीक है, तो उस केस में कैटलिस्ट यूज किया जाएगा। अब कैटलिस्ट क्या करेगा, यहाँ पर उसकी जो एक्टिवेशन एनर्जी का लेवल है ना, जो ये वाला, इसको लोअर कर देता है। मतलब कि लाइक वो कहीं यहाँ आ गया मान लो, ठीक है, उसका काम ये है। अब यहाँ रिएक्टेंट्स थे, अब वो ऐसे गए और वो चेंज हो गए इस टाइप से और वो प्रोडक्ट्स बन गए, क्योंकि रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स की तो फाइनल एनर्जी सेम ही थी, लेकिन उसकी जो एक्टिवेशन एनर्जी का लेवल जो था वो उसने कैटलिस्ट ने कम कर दिया, जिसकी वजह से इसका रेट क्या हो गया, फास्ट हो गया। क्योंकि देखो पहले से कन्वर्ट होने में ये मच एनर्जी अचीव करने तक जो टाइम लग रहा था यहाँ तक, और फिर प्रोडक्ट्स में चेंज हो रहा था, अब वो केवल इस मच एनर्जी तक क्या कर रहा है, अचीव कर रहा है और फिर कन्वर्ट हो रहा है। मतलब पहले टाइम ज़्यादा लग रहा था और एनर्जी भी ज़्यादा चाहिए थी, अब टाइम कम लग रहा है, इसका मतलब रेट क्या हो गया, फास्ट हो गया, रिएक्शन का रेट क्या हो गया, फास्ट। ठीक है, तो ये हो गया एक कैटलिस्ट का प्रॉपर्टी। अब देखो इक्विलिब्रियम पॉइंट पहला इसमें दे रखा है, it changes the equilibrium point, तो ये पॉइंट हमारा गलत हो जाएगा, करेक्टरिस्टिक ऑफ कैटलिस्ट नहीं है, क्योंकि देखो हमने अभी भी पढ़ा कि जो कैटलिस्ट है वो रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं होता, कभी भी अगर उसकी रिएक्शन में यूज किया जाता है तो फाइनल जो ओवरऑल रिएक्शन होती है उससे वो बाहर रहता है, मतलब कि रिएक्शन में उसने अपना काम किया एंड वो एलिमिनेट हो जाता है वहां से। ठीक है, तो कैटलिस्ट जो है वो रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं होता, लेकिन अपनी सपोर्ट देता है by lowering the activation energy. तो वो फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों की दोनों को जो रिएक्शन है उनका रेट क्या कर देता है, इंक्रीज। तो इसलिए जो इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा वो ओवरऑल सेम रहेगा, तो ये गलत हो गया हमारा। अब आता है इट इनिशिएट्स द रिएक्शन, तो गाइस ये भी गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि ये रिएक्शन के स्टेप्स में आता है, ना कि रिएक्शन के रिएक्टेंट्स में आता है। ठीक है, तो इनिशिएट नहीं करता है ये, उसको जो रिएक्शन हो रही है उसको रेट फास्ट कर देता है, तो ये भी क्या हो गया, गलत। It alters the rate of the reaction, alter का मतलब क्या होता है, चेंज, तो मतलब जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसको ये चेंज कर देता है, तो ये पॉइंट सही हो गया क्योंकि वो क्या करता है, वो इंक्रीज करता है, तो ये पॉइंट हमारा करेक्ट हो गया। It increase the, fourth point है, it increase the average kinetic energy of the molecule. तो गाइज देखिए जो एक्टिवेशन एनर्जी है ना उसको नीचे लाता है वो। ठीक है, टोटल एनर्जी अगर हम देखें तो देखो रिएक्टेंट्स की जो एनर्जी है और जो प्रोडक्ट्स की एनर्जी है उनका गैप हमारा क्या है, सेम। तो यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते कि उसकी एक्टिवेशन जो एनर्जी के अलावा ये जो एवरेज काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर बोली गई है मॉलिक्यूल्स की, ये इंक्रीज होगी, तो ये भी नहीं होगी, मतलब गलत हो गया। अब केवल हमारा थर्ड ऑप्शन ही करेक्ट है, it alters the rate of reaction, तो हम क्या बोल सकते हैं, option three is our correct answer. Thank you guys.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।